Welcome to Bhai Ki Padhai subscriber और जिन्होंने नहीं किया वो कर दो।
कर दिया, चल पढ़ा।
चलिए बात को आगे बढ़ाते हैं। तो तुमने किसी न किसी के मुँह से ये ज़रूर सुना होगा कि हमारा शरीर मिट्टी से बना है। तो मिट्टी और धूल में ज़्यादा फ़र्क नहीं होता। उतना ही है जितना चाँद और चांदनी में, शरीर और प्राण में। मिट्टी की आभा यानी चमक धूल है। इससे मिट्टी के रंग रूप की पहचान होती है। ग्रामीण इलाकों में धूल को कोई गंदा नहीं मानता। गोधूली ने धूल को अमर कर दिया है। शहरों में तो बस कार धूली देखने का ही मौका मिलता है। जो शिशु के मुँह पर है, जो फूल की पंखुड़ी पर सौंदर्य बनकर छा जाती है, उसी का नाम धूल है। न जाने कितने कवि गोधूली की तारीफ़ करते करते जवान से बूढ़े हो गए। गोधूली गाँव की प्रॉपर्टी है, ये शहर में देखने को नहीं मिलती। धूल से लोग अपनी श्रद्धा, स्नेह और भक्ति प्रकट करते हैं। जैसे एक योद्धा धूल को माथे पे लगाता है। जैसे kabadi और कुश्ती में खिलाड़ी धूल को छूते हैं। भाई, ये उस टाइम की बात है जब pro kabaddi लीग का सेकंड सीज़न आया था। जोश जोश में मैं भी kabadi के मैदान में उतर गया। और जब मेरी रेड आई तो मेरे सामने चार प्लेयर थे। मैंने एक को टच किया और वापस भागने लगा।
पर तभी उनके दो प्लेयर सामने से आए चेन लेके। मैंने फ्रॉग जंप मारी और पता नहीं उन दोनों में से किस बिचौलिए ने मेरा कच्छा पकड़ लिया। फिर क्या था, मैंने तो मिडलाइन क्रॉस कर ली पर मेरा कच्छा नहीं कर पाया।
और बस उस दिन के बाद से मैंने बिना अंडरवेयर के घर से बाहर जाना बंद कर दिया। हाँ तो हम धूल से क्या क्या शो करते हैं वो बात कर रहे थे।
घृणा या नफरत निकालने के लिए धूल जैसे शब्दों का इस्तेमाल होता है। जैसे हम मैच जीतने के बाद ओपोनेंट्स को बोलते हैं कि हमने तुम्हें dhool chata दी।
यार बचपन में मैंने बहुत धूल चाटी है, असली वाली धूल की बात कर रहा हूँ। मिट्टी बहुत सारे रंगों की होती है, काली, पीली, लाल एटसेट्रा एटसेट्रा लेकिन धूल धूल सिर्फ़ एक रंग की होती है। जितना लोग धूल को गंदा समझते हैं, वह उतनी गंदी नहीं है, उल्टा वह तो बहुत अच्छी है। इस chapter में लेखक यही बताना चाहता है कि अगर लोग धूल को माथे पर ना लगाएँ तो सही है, लेकिन उस पर पैर भी ना रखें।
मतलब धूल को छूने से ना बचे। एक तरफ़ देशभक्त है जो धूल की पूजा करता है और दूसरी तरफ़ हम जो धूल को छूना भी गंदा समझते हैं। लोगों की यही सोच तो बदलनी है। लोग शो ऑफ़ के चक्कर में अपनी सोच खराब कर रहे हैं। कांच और हीरा दिखने में दोनों एक जैसे हैं। हथौड़ा मारने पर कांच टूट जाता है, लेकिन हीरा नहीं टूटता, क्योंकि हीरा अटूट है। इसी तरह धूली भरा हीरा यानी धूल से सना बच्चा, उसकी अंदर की सुंदरता अटूट है। जब हम इस कांच को पसंद करना बंद करेंगे, तभी हम हीरे से लिपटी हुई धूल को माथे से लगाना सीखेंगे। तो आज का मॉरल यही है, या तो कच्छे का नाड़ा बांधना सीख लो, वरना किसी दिन तुम्हारी भरी सभा में कच्छा हरण हो जाएगा।